जंगल बुक की पूरी कहानी कुछ इस प्रकार है। एक इंसान का छोटा बच्चा खेलते हुए गाँव से निकलकर जंगल में भटक जाता है। वो बच्चा पहाड़ के ऊपर रहने वाले भेड़ियों के झुंड के पास पहुँच जाता है। भेड़ियों के झुंड में एक जोड़ा दरका और रक्षा उसे पालने की ज़िम्मेदारी लेते हैं और बच्चे का नाम मोगली रखते हैं। भेड़ियों के इस ग्रुप का मुखिया अकेला नाम का भेड़िया होता है। अकेला निर्णय लेता है कि मोगली अब भेड़ियों के साथ ही रहेगा। जंगल का राजा शेर खान मोगली को खाना चाहता है, लेकिन बलू नाम का भालू और बघीरा नाम का तेंदुआ उस समय सुलह करवा देते हैं। शेर खान उस समय मोगली को छोड़ देता है, लेकिन वो मौके की तलाश में रहता है। बलू, बगीरा और का नाम की अजगर मोगली को जंगल के नियम, जानवरों की भाषा और शिकार करना सिखाते हैं। कुछ सालों बाद अकेला नामक भेड़ियों का मुखिया बूढ़ा और कमज़ोर होने लगता है। अब शेर खान ऐसे युवा भेड़ियों के साथ मिलकर योजना बनाता है, जो कि मोगली को पसंद नहीं करते। शेर खान मोगली को भेड़ियों के समूह अलग करना चाहता है, जिससे वो आसानी से उसका शिकार कर सके। मोगली ये बात समझ जाता है, वो निर्णय लेता है, उसे अब इंसानों के बीच लौट जाना चाहिए, इसी में सबकी भलाई है। मोगली के जाने से पहले बगीरा उसे सलाह देता है कि वो गाँव से इंसानों का लाल फल ले आए। लाल फल असल में आग है जिससे जानवर डरते हैं और लाल फल कहते हैं। मोगली आग से शेर खान का मुकाबला करता है और उसे बुरी तरह घायल कर देता है। शेर खान वहाँ से भाग जाता है। मोगली जंगल में थोड़े और दिन रुकता है। इस बीच बंदरों का समूह उसे बंदी बना लेते हैं और अपने नेता के पास ले जाते हैं। बंदरों का मुखिया मोगली से लाल फल मतलब आग बनाने का तरीका जानना चाहता है। मोगली के मना करने पर सब बंदर उसे मारने दौड़ते हैं। मोगली उनसे मुकाबला करता है और उसकी मदद के लिए बघीरा और बलू भी आ जाते हैं। मोगली अपने दोस्तों के साथ बचकर वहाँ से भाग जाता है। मोगली अब जंगल छोड़कर गाँव चला जाता है। गाँव का एक आदमी और उसकी पत्नी मिसवा मोगली को अपना बच्चा समझते हैं, जिसे कई साल पहले कोई शेर उठा ले गया था। मोगली इंसानों के बीच रहने का तरीका सीखने लगता है और गाँव में जानवरों को चराने का काम करने लगता है। एक दिन जानवरों को चराते समय उसका भेड़िया भाई उससे मिलता है। वो मोगली को बताता है कि शेर खान वापस आ गया है। मोगली शेर खान को मारने की योजना बनाता है। वो अपने भेड़िया भाई और मुखिया अकेला भेड़िया के साथ मिलकर शेर खान को अपने जाल में फंसा लेता है। मोगली का भाई और अकेला मिलकर जानवरों को दो तरफ़ से हाँकते हैं और मोगली शेर खान को भड़काकर सूखी नदी के बीच फंसाकर जानवरों की भगदड़ में मार डालता है। मोगली शेर खान की खाल निकालता है और अपने भेड़िया परिवार के पास पहाड़ के ऊपर पहुँचता है, जहाँ पर उसके सभी दोस्त और भेड़ियों का समूह उसका स्वागत करते हैं।